जय हिंद दोस्तों, आप सभी ने ये वीडियो शायद देखा होगा और अगर नहीं देखा है तो आप लोग देख लीजिएगा। rakesh yadav sir ने एक वीडियो बनाया, इवन ये बात बहुत पुरानी है, काफ़ी समय पहले से ये वाली बात चर्चा में है, जब से रिपोर्ट आई थी एक बार न्यूज़ में आया था, न्यूज़ में क्या सबको पता है पूरे इंडिया में, लेकिन ये अपने फील्ड का नहीं था, एजुकेशन फील्ड में ये चीज़ नहीं आई तो किसी ने एक्शन नहीं लिया, लेकिन धीरे धीरे ये चीज़ बढ़ती जा रही है। पूरी जो चीज़ें हैं मैं बताने वाला हूँ कि एक्चुअली क्या है। देखो <clears throat> एक चीज़ है जैसे कि फ्री की आदत ना हम लोगों को बिगाड़ देती है, और फ्री की आदत एक ऐसी चीज़ होती है जो हमें गुलाम सच में बना सकती है। आपने देखा होगा कि जब सबसे पहले, ये सिर्फ बाहरी कंपनियों की बात नहीं है कि आज तो चलो जी गूगल कर रहा है, अभी आगे बहुत कुछ होने वाला है, बहुत कुछ गलत जैसा होने वाला है, लेकिन वो गलत हमें दिखेगा नहीं। जैसे पहले भी हुआ है, ऐसा नहीं है ये पहली बार हो रहा है कि देश दोबारा से अंग्रेजों को गुलाम नहीं, वो तो होना ही है, जो सर ने बोला है वो तो होगा ही, लेकिन यहां पे जिस तरह से गूगल की मोनोपोली चल रही है, उससे पहले भी कई बार हुआ है। आपने देखा होगा कि जियो की जब सिम आई थी तो जियो की सिम में हमको अनलिमिटेड डेटा मिल रहा था, वो भी free of cost, high speed internet data free of cost, SIM भी फ्री, सब कुछ फ्री। आज आपने देखा होगा कि ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है 95% जिसके पास जियो की सिम ना हो, और आज वही सर्विस जो बाकी की कंपनी देती है उतनी ही फीस में, उतने ही पैसों में आज जियो भी आपको रिचार्ज देता है। यानी कि वही 600-700 रुपए का जो है तीन महीने का बाकी की कंपनी दे रही है, ऐसे ही जियो। लेकिन शुरुआत में जियो ने सबको फ्री दिया। वही आजकल यूट्यूब, गूगल या जो भी गूगल के प्लेटफॉर्म है वो, जैसे हम लोग इंस्टाग्राम यूज करते हैं, मजा आता है, सब कुछ फ्री में कंटेंट डालते हैं। ऐसे यूट्यूब पर देखो सबसे ज्यादा हम लोग कंटेंट क्रिएटर जो हैं वो सब लोग कंटेंट डाल रहे हैं भरपूर, हमसे ना वो पैसा लेता है। चलो यूट्यूब का एक सर्कुलर बना हुआ है कि वो कहीं और से कमा रहा है, हमसे नहीं कमा रहा, लेकिन ऐसा नहीं है कि गूगल जो है यूट्यूब को लेके कोई एक्शन नहीं लेगा आगे चल के, क्योंकि यूट्यूब एक इतना बड़ा प्लेटफॉर्म हो गया है और इतनी गंदी आदत लग चुकी है, इतना बेनिफिशियल हो चुका है, इतनी लोगों को उसकी आदत हो गई है कि अब इसके बिना रह पाना, रह तो लोगे लेकिन बहुत ज्यादा नुकसान एक स्टूडेंट को, एक इंडिविजुअल पर्सन को होगा। तो वही है कि गूगल की जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे सबसे जो शुरुआत उन्होंने करी है वो है प्ले स्टोर से, क्योंकि प्ले स्टोर पे जो आम जनता की निगाहें नहीं होती, प्ले स्टोर को अगर कोई इंडिकेट करेगा तो वे लोग करेंगे जिनका बिजनेस चल रहा है, या वे लोग करेंगे जो इंडस्ट्री में हैं। आम जनता इस चीज के सपोर्ट में नहीं आ सकती। तो शुरुआत कहां से हुई है? प्ले स्टोर से। क्या मसल मसला है वो मैं बता देता हूं। गूगल ने अपने प्ले स्टोर पे जो, जो भी हम एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं Google PlayStore से करते हैं। अब Google PlayStore पे जितने भी एप्लीकेशन अवेलेबल हैं उसका कोई चार्ज गूगल नहीं लेता अभी तक, सिर्फ जो भी इंटरनेट खर्च होता है वही होता है, इसके अलावा कोई चार्ज नहीं।
ठीक है, जबकि उससे ज्यादा इन्वेस्ट गूगल का यूट्यूब में या उसके सर्च इंजन को मैनेज करने में होता है। Google PlayStore से तो काफी ज्यादा चीजें जो है इन्वेस्ट होता है, आ, उनका इन्वेस्ट होता है बाकी की चीजों में, प्ले स्टोर से भी ज्यादा। लेकिन प्ले स्टोर पे सबसे पहले उन्होंने एक्शन पता है क्यों लिया है? क्योंकि आम जनता इसमें इन्वॉल्व नहीं होती है। अभी आप मुझे सुन रहे हो, आपका प्ले स्टोर से कोई मतलब नहीं है, आपको तो छोटे मोटे एप्लीकेशन डाउनलोड करने होते हैं, वो भी आपको कुछ करना ही नहीं है। आपको तो भैया चीजें चाहिए, वो जिसका एप्लीकेशन है वो लड़ेगा या गूगल लड़ेगा, आपको तो कोई मतलब नहीं, आपको तो कंटेंट मिलना ही है। वो उनकी लड़ाई है, जैसे कि मेरी लड़ाई है और गूगल की लड़ाई है, या जिसका भी एप्लीकेशन है उसकी लड़ाई है। ठीक है, तो एप्लीकेशन को रखने का एक बार चार्ज लेना बनता है गूगल का कि चलो भाई तुम हमें कंटेंट डाल रहे हो। जैसे कि यूट्यूब का अगर हम देखें तो यूट्यूब हमसे भी पैसा लेता है और आपसे भी पैसा लेता है। ऐसा नहीं कि यूट्यूब फ्री में पैसा आ, हमें काम करो, ऐसा नहीं, उसको भी पैसा मिलता है। यूट्यूब को पैसा हमसे भी मिलता है, हम कंटेंट क्रिएट करते हैं, अगर हम कंटेंट क्रिएट नहीं करेंगे तो उसके पास कंटेंट नहीं जाएगा। आप उस कंटेंट को देखते हो, आप अपना इंटरनेट खर्च करते हैं, हम भी अपना इंटरनेट खर्च करते हैं, उसका हिस्सा वो लेता है। हमारे एड्स चलाते हैं, हम पैसा देते हैं, आप एड्स देखते हैं, आपके पास एड्स जाते हैं, उससे वो लोग कंपनी भी पैसा कमाती है जिनका एड्स चल रहा है, गूगल भी कमाता है, सब मतलब इसमें सबका फायदा होता है, आपका भी है, मेरा भी है, गूगल का भी। लेकिन Google PlayStore में समस्या ये है कि अगर मेरा एप्लीकेशन है और मैंने अपना एप्लीकेशन Google PlayStore पर डाल रखा है तो उसको उसकी फीस लेनी चाहिए, जो सर ने बोला है, उसकी एक कॉस्ट होनी चाहिए कि भैया तुम हमारे सर्वर को यूज कर रहे हो, हमारे प्लेटफॉर्म को यूज कर रहे हो, इतना पैसा आपसे हम लेंगे, वो आपको देना पड़ेगा। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ ऐसा है कि आपने Google PlayStore को एक बिजनेस बना रखा है। गूगल का कहना है कि आप यहाँ पे बिजनेस कर रहे हो और बिजनेस कर रहे हो तो मुझे, अब देखो गूगल की तरफ से उसकी बात गलत नहीं है, लेकिन समस्या यह है कि हम लोगों को फ्री की लत लगी है। अगर गूगल ने ऐसा करना ही था तो भाई पहले फ्री क्यों किया है कि नहीं? और फ्री भी किया है, मान लो पैसे भी लेने हैं तो एक, जैसे सर ने बोला कि एक हद होती है, जैसे कि अगर हम मान लो कुछ भी करते हैं, मान लो अगर हमें कोई प्रोडक्ट सेल भी करना है किसी वेबसाइट पे जाके, तो वो अपना, जैसे फ्लिपकार्ट है, अब फ्लिपकार्ट पे मुझे अपना बुक सेल करना है, कुछ भी सेल करना है, तो वो पैसा लेता है। हमारी कितनी बुक सेल हो रही है उससे कोई मतलब नहीं है उसको, या फिर होगा भी तो एक मार्जिन होता है लिमिटेड। लेकिन गूगल का ऐसा नहीं है, एक थर्टी परसेंट का जो चार्ज होता है परसेंटेज, मतलब शेयर, एक आपके बिजनेस में शेयर ले रहा है, मतलब आपका पार्टनर बन रहा है, और वो भी अमाउंट देख लो, एक एक शेयर देख लो कितना बड़ा शेयर है अपने आप में। और वो भी देखो यहां से कुछ ऐसी बड़ी कंपनियां हैं, जैसे कि हमारा चलो कोर्स बिकता है किसी भी छोटे एप्लीकेशन पे दो सौ रुपये का, पांच सौ रुपये का, हजार रुपये का, है कि नहीं, और वो भी लाइफ टाइम रहा या एक साल दो साल। लेकिन जो बड़ी बड़ी कंपनी है जैसे कि शादी डॉट कॉम, पांच हजार, सात हजार, दस हजार ऐसे ऐसे सब्सक्रिप्शन होते हैं, वो भी महीनों के, दो महीने तीन महीने बस। ऐसी ऐसी कंपनियां जिनको पूरा भारत जो है यूज कर रहा है, बड़ी बड़ी कंपनी नौकरी डॉट कॉम, शादी डॉट कॉम, मैट्रिमोनियल, दो तीन वेबसाइट है, मतलब कई सारे एप्लीकेशन जो है टॉप एप्लीकेशन जिन्होंने एक्शन लिया था गूगल के खिलाफ और जिन्होंने केस लड़ा था उनको हटा ही दिया गया है, एप्लीकेशन को हटा ही दिया गया है GooglPlayStore से। और भारत में सबसे ज़्यादा जो लोग फ़ोन यूज़ करते हैं वो एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं, जिसमें GooglPlayStore चलता है, है ना। एप्पल वालों का अलग से स्टोर है <clears throat> लेकिन पूरा भारत तो एप्पल स्टोर एप्पल यूज़ नहीं करता। 90% से भी ज़्यादा, 95% लोग जो हैं वो एंड्रॉयड यूज़ करते हैं, मुझे तो इससे भी ज़्यादा लगता है यूज़ करते होंगे। और स्टूडेंट्स हैं, अब हमारी कम्युनिटी में क्या है भाई, सब सबके पास जाएगा ये, है ना। अब बड़ी बड़ी कंपनियों के जो एप्लीकेशंस हैं वो हटा दिए हैं GooglPlayStore ने। अब बारी है देखो भाई सबसे ज़्यादा, जैसे कि किसी भी एप्लीकेशन से बिजनेस है, अब छोटे मोटे एप्लीकेशंस होते हैं, कन्वीनियंस जो एप्लीकेशन होते हैं उनकी तो इनकम नहीं है, उनका तो कोई ऐसा है नहीं, लेकिन ज़्यादातर एप्लीकेशन ऐसे होते हैं जिन पर बिजनेस होता है, चीज़ें सेल होती हैं। तो उन सभी कंपनीज की जो इनकम है उसमें से गूगल शेयर मांगेगा, और वो भी इतना बड़ा अमाउंट थर्टी परसेंट, तो यार एक बहुत बड़ी मोनोपोली हो जाएगी गूगल की तरफ से। अभी तो चलो GooglPlayStore है, अभी ये गूगल यूट्यूब सबसे पहले एक्शन लेगा यूट्यूब पे, क्योंकि यूट्यूब की इतनी गंदी लत इन्होंने डाली है हद से ज्यादा। आप जो भी एजुकेशन ले पा रहे हो, जो भी चीजें आप समझ पा रहे हो अपने घर बैठ के, वो सिर्फ इस वजह से कि भाई आपके पास गूगल है, आप जो चाहो मांग लेते हो उससे और वो मिल जाता है। मतलब कितना कन्वीनियंट हो चुका है गूगल यूट्यूब हमारे लिए। गूगल सर्च इंजन से भी ज्यादा गूगल यूट्यूब हमारे लिए जो है बेनिफिशियल हो गया है। हम कुछ भी ढूंढते हैं सीधे गूगल पे जाते हैं। तो एक दिन ये भी आ सकता है कि गूगल पे, यूट्यूब पे जो कुछ आप ढूंढ रहे हो उसका पैसा देना पड़ जाए आपको भी, और हमको कंटेंट डालने का भी पैसा देना पड़ जाए। समझ रहे हो? क्योंकि हम अपना जो भी सर्वर है उसका यूज कर रहे हैं, हम जो भी वीडियो लेते हैं आगे अपलोड कर देते हैं, ठीक है, पर्सनल वीडियोस तक लोग अपने अपलोड कर देते हैं लिस्ट करके, यानी कि उसके सर्वर का ऐसे ही यूज कर रहे हैं। कोई भी देश का एक सिंगल यूजर, सिंगल यूजर भी यूट्यूब के सर्वर को यूज कर सकता है किसी भी तरह से। तो भाई बनता है उसकी मोनोपोली। तो भारत सरकार को भी अपने देश का, जैसे चाइना के अंदर ना गूगल चलता है, ना इंस्टाग्राम चलता है, ना फेसबुक चलता है, कोई भी गूगल की वेबसाइट चलती ही नहीं है वहां पे, कोई भी गूगल का प्लेटफॉर्म चलता ही नहीं है वहां पे। उन्होंने खुद के अपने देश में बने हुए एप्लीकेशंस, अपने देश में बने हुए सर्च इंजन्स, अपने देश में बने हुए सोशल मीडिया, सब कुछ खुद के बनाए हुए हैं, ठीक है। उससे इनकन्वीनियंट भी हुआ है, वर्ल्ड वाइड लेवल पर उनकी चीज़ें नहीं बढ़ी होंगी, वो उनको फेस करनी होगी। लेकिन आज ये दिन नहीं देखना पड़ेगा कि भारत सरकार, भारत के अंदर जितने भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो लाखों करोड़ों का टर्नओवर कर रही हैं, उनका थर्टी परसेंट शेयर एक झटके में गूगल उड़ा के ले जाए भारत से, तो यार क्या ही फायदा फिर ऐसे गूगल का, क्या ही फायदा ऐसे कन्वीनियंट होने का। और अभी तो चलो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, हम जैसे छोटे मोटे एप्लीकेशन है, ठीक है, हम बच्चों को मान लो दो सौ तीन सौ रुपये में कोर्स दे रहे हैं अपने एप्लीकेशन पे। अब वो एप्लीकेशन का थर्टी परसेंट, फिर अट्ठारह परसेंट जी एस टी, फिर जो आपका जो है राउटर का चार्ज होता है, ठीक है, गेटवे चार्ज, वो सब मिला के मतलब बचेगा क्या फिर इंसान के पास, समझ रहे हो? तो Google PlayStore की ये जो मोनोपोली है, इस पे भारत सरकार के द्वारा एक स्टेप लेना चाहिए या कोई भी आश्वासन मिलना चाहिए। और जो सर ने अभी टीचिंग कम्युनिटी में सर ने ही पहला वीडियो बनाया था, हालांकि ये चीज़ बहुत दिनों से चर्चा में थी, कई सारे एप्लीकेशंस वालों ने कोर्ट केस भी किया है, उन्होंने लड़ा भी है, उनके साथ हुआ क्या, सारे के सारे एप्लीकेशन हटाई दिए गए, ठीक है, उनको लाखों करोड़ों का नुकसान हुआ, ठीक है, और आगे पता नहीं क्या होगा। तो कुछ भी हो सकता है और हर किसी के साथ होगा। अभी हो सकता है कि ये चीज कुछ के साथ हो रही है, लेकिन आगे चल के सबके साथ होगा और धीरे धीरे। और सीधे यूट्यूब पर वो इसीलिए नहीं आए क्योंकि यूट्यूब पर जैसे भी कुछ होगा तुरंत आम जनता इस पे इनमें इन्वॉल्व हो जाएगी, चीजों को संभालना क्या हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा। लेकिन ये बात भारत सरकार को सबसे पहले इंप्लीमेंट करनी चाहिए और हम इस चीज़ का समर्थन करते हैं। और सिर्फ इसलिए नहीं क्योंकि हमारा एप्लीकेशन चलता है या हम गूगल के सर्वर को यूज़ करते हैं, इसलिए भी क्योंकि ये चीज़ इथिकली भी बहुत मतलब अवेयरनेस के लायक है कि लोगों तक ये वाली बात पहुंचनी चाहिए कि देखो हमें जब भी किसी चीज़ की फ्री की लत लग जाती है, आगे चल के वो फिर अपने मनमानी करने वाला है। ये सच है। अगर आज मैं आपको मान लो बहुत सारे एग्जाम्पल के तौर पर लोग आपको टीचिंग करते हैं, यूट्यूब पर फ्री पढ़ाते हैं, सबसे पहले पढ़ाते थे, पढ़ाते हैं, ठीक है ना, यूट्यूब पर फ्री पढ़ा रहे हैं एक दो साल तक, लेकिन जब आपको उनकी क्लासेस समझ में आना शुरू हो जाती हैं, चीज़ें समझ में आना, जो सच है वो बोल रहा हूँ, फिर वो अपना कोर्स लाते हैं और यूट्यूब पर पढ़ाना ही बंद कर देते हैं। बहुत सी बार ऐसा हुआ है। कॉमेडियंस थे पहले, स्टैंड अप कॉमेडियन, उनकी कुछ वीडियोस वायरल हुई, अच्छी अच्छी वीडियोस यूट्यूब पर, कंटेंट अच्छा था, लोग देख रहे थे, उन्होंने वो वीडियोज ही जो है क्या कर दिए, ज्वाइन बटन बना दिया उनका कि नहीं अब तुम्हें पेड सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा तभी आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। ऐसे ही जियो ने किया था, ऐसे ही गूगल करेगा। और गूगल के तो हम इतने आदी हैं कि भाई 95% से भी ज़्यादा लोग यूजर्स हैं एंड्रॉयड के, गूगल के, Google PlayStore के, यूट्यूब के, फेसबुक के, समझ रहे हो? तो लत आपको ऑलरेडी लग चुकी है, हम सबको लग चुकी है। अब जैसा गूगल कहेगा हमें वैसा करना पड़ेगा, अगर भारत सरकार इस पर एक्शन नहीं लेगी तो, समझ रहे हो? तो ये चीज कहीं ना कहीं इंप्लीमेंट होनी चाहिए। StopGoogleMonopoly हैशटैग ये ट्रेंड करना चाहिए, ठीक है, ट्विटर वगैरह पे। और जैसा सर ने बोला है, rakesh yadav sir ने, उनका support जो है, है हमारी तरफ से भी, पूरी टीचिंग कम्युनिटी की तरफ से होना चाहिए, बाकी के लोगों की तरफ से भी। और ये वाली बात भारत सरकार तक पहुंचनी चाहिए और इस पे एक कड़ा एक्शन होना चाहिए, कुछ भी हो लेकिन हो अपने देश के हित में, क्योंकि जो बिजनेस करते हैं वो टैक्स देने से नहीं डरते, क्योंकि उनको भी पता है जब वो चार कमाएंगे तभी तो उसका कुछ हिस्सा देंगे। तो लेकिन यह है कि पैसा सीधे बाहर जाए, भारत से सीधे बाहर जाए, वो थोड़ा सा गलत होता है, और वो भी सिर्फ एक गलती की वजह से, इंसान की गलती की वजह से या सरकार की गलती की वजह से कि भैया हमने कुछ नहीं कर पाया, समझ रहे हो? चलिए, thank you.